दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पाइल्स यानी कि जो बवासीर की तकलीफ़ है वो जितना आप और मैं सोचते हैं उससे कहीं ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है, क्योंकि लोग अक्सर इसके बारे में बात करते हुए शर्माते हैं। तो हमें ऐसा लगता है कि ये कुछ चुनिंदा लोगों को ही है या सिर्फ ये हमें ही है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी आयुर्वेदिक रेमेडीज़ के बारे में बताने वाला हूँ जो आपके पाइल्स के जो सिम्टम्स हैं उनको रिलीज़ करती है और जो पाइल्स है आपके उनको जड़ से ख़त्म करने में काफ़ी मदद करती है। इनमें सबसे पहली रेमेडी जो है वो है अर्श कुठार रस, जिसको हम ओरली लेते हैं। और दूसरे नंबर पर जो आता है वो आता है जात्यादि तेल। इसका इस्तेमाल हम गुदा द्वार में जो मस्से होते हैं उनमें लगाने में करते हैं और गुदा द्वार के अंदर डालने में इनका इस्तेमाल किया जाता है। इस वीडियो में आप देखेंगे कि ये दोनों दवाइयाँ मिलकर कैसे आपके जो बवासीर के यानी पाइल्स के जो मस्से हैं उनको ख़त्म करती है, और उसके साथ साथ आप ये जानेंगे कि इसका कैसे इस्तेमाल किया जाता है और इसके इस्तेमाल करने के साथ साथ क्या-क्या सावधानियाँ इसमें की जाती है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा वक्त ज़ाया ना करते हुए इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन दो चमत्कारिक औषधियों के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले शॉर्ट में समझते हैं कि पाइल्स यानी कि हेमरॉइड्स की जो बीमारी होती है वो होती क्या है। दोस्तों, पाइल्स यानी कि हेमरॉइड्स ये बेसिकली स्वेलिंग वेन्स हैं जो आपके एनस, रेक्टम या उसके आसपास का जो एरिया होता है वहाँ पर होती है। ये कभी-कभी इंटरनली भी हो सकती है और ये एक्सटर्नली भी हो सकती है। इंटरनली वो कि जो आपके रेक्टम के अंदर वाली पाइल्स होती हैं वो इंटरनली पाइल्स कहलाई जाती हैं, और जो आपके एनस के बाहर वाली पाइल्स होती हैं वो एक्सटर्नली पाइल्स कहलाई जाती हैं। इसके सिम्टम्स में आपको वहाँ पर ईचिंग महसूस हो सकती है, आपको वहाँ पर जलन महसूस हो सकती है, आपको वहाँ पर खुजली महसूस हो सकती है, दर्द महसूस हो सकता है और कभी-कभी आपको वहाँ पर खून भी आ सकता है। खून बेसिकली मल त्याग करने से पहले और मल त्याग करने के बाद ड्रॉप वाइज गिरता हुआ महसूस हो सकता है। अब जान लेते हैं इसके कारणों के बारे में। दोस्तों, पाइल्स यानी जो बवासीर की तकलीफ़ है, इसका जो सबसे मेन और पर्टिकुलर कारण है वो कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़ का होना है। जब हमारा मल कड़ा होता है, कब्ज़ होता है, तब हम मल त्याग करने जाते हैं तो ज़्यादा जोर लगाने की वजह से हमें पाइल्स की शिकायत हो जाती है। इसके अलावा बाहर का fast food, junk food, processed food, तेज़ मिर्च मसाले वाला खाना खाने की वजह से, ज़्यादा सेडेटरी लाइफ स्टाइल जीने की वजह से, व्यायाम ना करने की वजह से, एक ही जगह पर पड़े रहने की वजह से, बैठे रहने की वजह से ये जो तकलीफ़ होती है इसके होने के चांसेस हो सकते हैं। और भी काफ़ी कारण होते हैं, लेकिन ये जो कुछ कारण हैं ये इसके मेजर कारण हैं जो इसकी वजह से ये तकलीफ़ होती है।
दोस्तों, पाइल्स के लिए इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों तरीके के ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं, लेकिन अगर हम दोनों को कंपेयर करें, जो इंटरनली ट्रीटमेंट होता है यानी कि जो खाने वाली दवाइयाँ होती हैं वो मेन रोल अदा करती हैं, और जो लगाने वाली दवाइयाँ होती हैं वो सेकेंडरी होती है, वो प्राइमरी रोल अदा नहीं करती है। लेकिन अगर हम इन दोनों को आपस में मिला के लें तो ये एक बेहद ही कॉम्प्रहेंसिव अप्रोच पैदा करती है और जो आपके पाइल्स के मस्से हैं, जो आपके बवासीर के मस्से हैं, उनको रिमूव करने में, उनको दूर करने में, उनको जड़ से ख़त्म करने में काफ़ी अच्छा रोल अदा करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं अर्श कुठार रस के बारे में। दोस्तों, अर्श कुठार रस एक हर्बल आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो स्पेशली पाइल्स के उपचार के लिए ही बनाई गई है। इसके अंदर कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट होते हैं जैसे कि बेलगिरी, चित्रकमूल, सोठ, पिप्पल, दंतिमूल, कलिहारी एक्सेट्रा। इसके अलावा इसमें और भी ऐसे हर्ब्स होते हैं जो पाइल्स की जो समस्या है, जो पाइल्स के मस्से हैं, उनको दूर करने में काफ़ी सहायता करते हैं। दोस्तों, ये टैबलेट आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करती है, उसको सपोर्ट करती है और जो आपके बाउल मूवमेंट्स हैं उनको रेगुलेट करती है, जो कि पाइल्स के ट्रीटमेंट के लिए बेहद ज़रूरी है। जब आप अर्श कुठार रस का इस्तेमाल करें तो आपको मिर्च मसाले, गरम मसाले, बहुत ज़्यादा fried food, non vegetarian food, processed food का परहेज़ रखना है। हाँ, चाय या कॉफ़ी आप एक बार ले सकते हैं, अगर आप ज़्यादा चाहें तो दो बार ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। ये एक बेहद ही इफ़ेक्टिव आयुर्वेदिक दवा है जो आपके खूनी बवासीर और बादी बवासीर दोनों तरीके के पाइल्स को उपचार करने में मदद करती है। हाँ, लेकिन कंसिस्टेंसी बेहद ज़रूरी है। अगर आप पाइल्स का उपचार करना चाहते हैं तो आपको रेगुलरली कुछ दिन तक अपने डॉक्टर की निगरानी में इस दवाई का सेवन करना बेहद ज़रूरी है। अब चलते हैं दूसरी रेमेडीज़ की तरफ, वो है जात्यादि तेल। ये एंटी इन्फ्लामेटरी, एनाल्जेसिक और एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होता है, जो आपके पाइल्स के मस्से हैं, जो आपके बवासीर के मस्से हैं, ये उनमें जो इन्फ्लामेशन होती है उसको भी दूर करते हैं, वहाँ पर जो दर्द होता है उसको भी दूर करते हैं और जो वहाँ पर इन्फेक्शन फैला हुआ है ये उसको भी रिमूव करता है। जब ये दोनों दवाइयाँ आपस में मिल जाती हैं तो ये काफ़ी अच्छा आपके जो बवासीर की दिक्कत है उसमें आराम दिलाती है। दोस्तों, अगर आप बवासीर की समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं, इसको जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं, तो आपको ये दोनों रेमेडीज़ यानी कि अर्श कुठार रस और जात्यादि तेल, इनका आपको लगातार सेवन करना है और अपने डॉक्टर की देखरेख में कंटिन्यूसली इसका सेवन करना है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुछ ऐसी सावधानियां की कि बवासीर की जो दिक्कत होती है, जो परेशानी होती है, अगर उसमें हम ये सावधानियां अपना लेंगे, इन सावधानियों को अख्तियार कर लेंगे तो आपकी जो बवासीर की समस्या है, आपकी जो बवासीर की शिकायत है, वो काफ़ी जल्दी हील हो जाएगी। सबसे पहले तो आपको अपनी डाइट मैनेजमेंट को करना बेहद ज़रूरी है। इसमें आपको हाई फाइबर डाइट लेनी है, सीजनल फूड्स लेने हैं, सीजनल फ्रूट्स लेने हैं, जिससे कि ये आपके जो कॉन्स्टिपेशन की जो शिकायत है उसको दूर करे और आपके जो पाइल्स की समस्या है उसको भी ये रिड्यूस करे। इसके अलावा आपको पानी का पर्याप्त मात्रा में सेवन करना है, बॉडी को हाइड्रेट रखना है, बॉडी में डिहाइड्रेशन ना होने दें। प्रॉपरली वर्कआउट करें, प्रॉपरली रेगुलर एक्सरसाइज करें, घूमने जाएं, वॉक करें। अगर आप डेली वॉक करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं तो ये आपके पाइल्स के मैनेजमेंट के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होते हैं। इसके अलावा आप बाहर का fast food, junk food, processed food, non vegetarian foods और तेज़ मिर्च मसाले वाले फूड्स का जो सेवन करते हैं उसका बिल्कुल त्याग कर दीजिए, उसको बिल्कुल बंद कर दीजिए। उससे आपकी जो पाइल्स की जो शिकायत है वो काफ़ी जल्दी हील होनी शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ आप अपने खाने में घी मिलाकर ले सकते हैं। घी आपकी जो आंतें हैं उनका जो मूवमेंट्स है उसको रेगुलेट करने का कार्य करता है और वहाँ पर जो कॉन्स्टिपेशन की शिकायत है उसको दूर करता है। अगर आपको पाइल्स के सिम्टम्स काफ़ी ज़्यादा हैं, आपको उसमें आराम नहीं मिल रहा है, तो आप हमारे क्लिनिक पर आकर हमें दिखा सकते हैं। हमारे क्लिनिक का पता है Malik Wellness Centre, Nagar Panchayat कार्यालय के सामने, Ami Nagar Sarai, Baghpat. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मैंने जो ये वीडियो आपके लिए बनाई है, मुझे उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। जाने से पहले हमारी इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, जिससे कि अगर आपके आस पड़ोस में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में किसी को बवासीर की समस्या है वो इसको देखे और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाए। आपको भी दुआओं से नवाजे, मुझे भी दुआओं से नवाजे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।